हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 12 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन से ना call forward सेटिंग को आप कैसे हटा सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको अपने फ़ोन से call forwarding अगर हटानी है तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सबसे पहले कॉलिंग का ये जो ऐप है इसे ओपन करना है, ठीक है। ये कॉलिंग का ऐप ओपन हो जाएगा तो इसमें आपको राइट साइड के टॉप पर ही थ्री डॉट का ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको ये सेटिंग का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। अब आपका ये सेटिंग का पेज आता है, इसमें आपको नीचे की साइड ना ये कॉलिंग अकाउंट, कॉलिंग अकाउंट का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपका ये पेज आएगा, ठीक है ना। अब आपको यहाँ पर जो है call forwarding setting, call forwarding setting का ये ऑप्शन मिलता है, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है ना ये देख लेना है कि call forwarding किसमें लगी हुई है, ठीक है ना। तो यहाँ पर वॉइस में लगी है तो आपको वॉइस पे टैप करना है। अगर आपका वीडियो कॉल में अगर आपका call forwarding सेट हो रखी है तो आपको वीडियो कॉल पे टैप करना है, ठीक है ना। तो मैं वॉइस पे टैप कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर पेज जो है ना रिफ्रेश होगा, पेज रिफ्रेश होने तक आपको थोड़ा वेट करना है, कोई भी बटन आपको दबाना नहीं है, ठीक है ना। देखिए दोस्तों, हमारा जो पेज है वो रिफ्रेश हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑलवेज फॉरवर्ड में यहाँ पर जो एक नंबर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको करना है क्या, इस ऑलवेज फॉरवर्ड के ऑप्शन पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको जो है ना ये ऑप्शन मिलता है टर्न ऑफ, टर्न ऑफ का ये बटन आपको टैप करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको फिर से पेज रिफ्रेश होगा तो आपको यहाँ पे कोई भी बटन दबाना नहीं है, आपको थोड़ा वेट करना है यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों, हमारा पेज जो है रिफ्रेश हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर ऑलवेज फॉरवर्ड पे अब जो है कोई भी नंबर यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है ना अपने मोबाइल फोन से call forwarding जो है उसे आप हटा सकते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि यहाँ पर जो है ना call forwarding जो हटाने से पहले ये काम कैसे करता था। देखिए, हम मेरे मोबाइल नंबर पर कोई भी पर्सन, मेरे मोबाइल नंबर पर कोई भी पर्सन अगर कॉल करता था ना तो वो कॉल सीधा जो है इस नंबर पे चली जाती थी जो नंबर यहाँ पे पहले लिखा हुआ था, ठीक है। मैंने आपको दिखा दिया था जो नंबर यहाँ पे था ना उस नंबर पे कॉल सीधा चली जाती थी, ठीक है। जब भी अगर कोई मेरे पर्सन पे, मेरे फ़ोन पे कोई अगर कॉल करता था। अब यहाँ से क्या मैंने call forwarding सेटिंग को स्टॉप कर दिया, हटा दिया है। तो अब क्या होगा कि कोई भी पर्सन अब मेरे नंबर पर कॉल करेगा तो वो कॉल सीधा मेरे नंबर पर ही आएगा, इस नंबर पर नहीं जाएगा, ठीक है, जो नंबर यहाँ पे दिखाई दे रहा था पहले। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है ना अपने मोबाइल फोन से call forwarding सेटिंग को हटा सकते हैं, ठीक है।